नेताजी का रोड शो में जो हमारा कारवां है वो बिल्हा पहुंचा हुआ है और बिल्हा में यहां पर लगातार जो नेता है वो सघन दौरा कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं अपनी पार्टी को, अपने प्रत्याशी को जिताने के लिए। और आप देख सकते हैं कि अभी भी जो बड़े बड़ी संख्या में जो नेता है वो किस तरीके से गांव-गांव जाकर लगातार यहां पर 400 पार का जो इनका लक्ष्य है उनको पूरा करने के प्रयास में है। हमारे साथ सीधे तौर से जुड़ेंगे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता बिल्हा विधायक dharamlal kaushik जी। धर्म जी, किस तरीके से पूरा इस चुनाव को आप देखते हैं? लगातार प्रदर्शन, आप लगातार मेहनत कर रहे हैं, ग्राउंड जीरो पर जा रहे हैं और आप रोड शो भी कर रहे हैं।
देखिए, लोकसभा का जो चुनाव है, बदली हुई परिस्थिति का चुनाव है। छत्तीसगढ़ में सरकार बन गई है और मोदी जी को तीसरे बार प्रधानमंत्री बनाना, और तीसरे बार प्रधानमंत्री बनाना तो थोड़े बहुत लीड से नहीं बनाना। लगभग माताएं बहनें हैं, आशीर्वाद देने के लिए तैयार हैं और अलग-अलग हमारे जो पुरुष लोग हैं, समाज के लोग हैं, जो लोग विधानसभा में वोट हमको नहीं दिए थे, आज वो लोग भी मोदी जी को वोट देने के लिए तैयार हैं। दस साल का मोदी जी का कार्यकाल देखे हैं, समाज में जो परिवर्तन आया है वो सब देखे हैं, सांस्कृतिक संरक्षण जो हुआ है वो देखे हैं और ये कह सकते हैं कि देश का विकास, और दूसरी बातें कह सकते हैं, यदि मजबूत राष्ट्र चाहिए तो मजबूत नेतृत्व चाहिए। आज दुनिया में मोदी जी का डंका जो बज रहा है, निश्चित रूप से इस देश में और विदेशों में भी जो परिस्थितियां बनी हैं कि दूसरे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी का पैर छुए, कोई ये कहे कि हमारे बॉस है, तो आज इस बात को लेकर के हम कह सकते हैं कि इस देश की आवश्यकता मोदी है। मोदी को प्रधानमंत्री बनाना यह आवश्यकता नहीं, इस देश की आवश्यकता मोदी जी हैं प्रधानमंत्री बनाना। पंद्रह साल में जो तेजी के साथ में डॉक्टर रमन सिंह और भाजपा ने जो विकास किया, भूपेश बघेल के आने के बाद में पूरा छत्तीसगढ़ नरवा गरवा भारी में डूब गया। और आज भी लोग ऐसा नेतृत्व चाहते हैं जो देश को आगे बढ़ा सके। कोई ये नहीं चाहते कि खिचड़ी सरकार बने और खिचड़ी सरकार बन करके पूरा विकास को ठप कर दे। मानसिकता सबकी तैयार है, सब सात तारीख को इंतजार कर रहे हैं और जाएंगे, कमल फूल छाप का बटन दबाएंगे।
चलिए, वो तो अभी तो टाइम है उसको, लेकिन आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए नेताजी का रोड शो है। ये जो है ये गाड़ी भोपाल से चलकर सीधे छत्तीसगढ़ आई है और इसके साथ हम आपसे बातचीत करेंगे। इसमें हम पहले बैठेंगे और उसके बाद जो आगे की बातचीत है वो इस गाड़ी में हम बात करेंगे आपसे।
तो देखिए, लगातार जो नेता है वो इस तरीके से रोड शो के जरिए जनता तक पहुंच रहे हैं, उनसे उनके मुद्दों को जान रहे हैं और उनके मुद्दों को पूरा करने का जो है वो वादा भी कर रहे हैं। लगातार यहां से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जीतते आए हैं, लगातार जीत दर्ज की है और यही वजह है कि यहां पर जो कामकाज है उनको लेकर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ नेता हैं कौशिक जी, किस तरीके से काम आ, जो है भारतीय जनता पार्टी आ, यदि छत्तीसगढ़ में आपकी सरकार रही तो किया गया, और पिछले दस सालों से क्या कुछ विकास देख रहे हैं छत्तीसगढ़ में?
देखिए, छत्तीसगढ़ में जो विकास की दिशा जो आया है डॉक्टर रमन सिंह के मुख्यमंत्री बनने के बाद में, और पंद्रह साल में हम इंफ्रास्ट्रक्चर में, चाहे वो सिंचाई हो, सड़क हो, शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, उस दिशा में छत्तीसगढ़ अकेला ऐसा तीनों प्रदेश जो राज्य बना उसमें कह सकते हैं जिसमें आगे निकल करके आई है। दस साल में <clears throat> मोदी जी के सरकार बनने के बाद यह भूपेश बघेल की सरकार थी जिन्होंने केवल रोकने का काम किया। प्रधानमंत्री आवास डॉक्टर साहब के समय में पूरे गांव में जो बनना शुरू हुआ था, भूपेश बघेल आने के बाद में उसको साइलेंट कर दिए। सड़क हम लोगों ने जो निर्माण किया था, भूपेश बघेल के आने के बाद में एक जौवा गिट्टी उसमें नहीं डाला। इस बात को मैंने विधानसभा में भी उठाया। लेकिन ये कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद में लोगों के जीवन में सामाजिक परिवर्तन, उज्ज्वला गैस योजना, चावल उनके घर में पहुंच रहा है, मकान के लिए पैसा उनका आ गया, इसके साथ में उनका शौचालय का निर्माण हुआ, गांव में सीसी रोड बना, आपके मनरेगा के अंतर्गत में तालाबों का निर्माण, अन्य जो मुक्तिधाम का निर्माण, और ख़ास बात जो छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेगा, मिला है आपको कि bilaspur से लेकर के आपका रायपुर से राजनांदगांव से लेकर के दुर्ग से लेकर के जो हाईवे का निर्माण हुआ है, नेशनल हाईवे, अपने आप में अद्वितीय है।
जी, आ, छत्तीसगढ़ के अलावा अन्य राज्यों में ये कहा जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में हर काम साय साय हो रहा है।
आ, विधानसभा चुनाव चार महीने पहले हुआ और चार महीने पहले होने के समय हम लोगों ने कहा था कि अभी congress की सरकार है, भट्ठा बैठा दिए हैं, आप यदि भाजपा की सरकार बनाएंगे तो भाजपा की सरकार के बनाने के बाद में आपको ये दिखेगा। उसमें हम लोगों ने कहा था कि आप भाजपा की सरकार बनाएंगे तो हम आपको दो साल का बोना, बोनस देंगे रुका हुआ। धान की खरीदी इकतीस सौ रुपये कुंटल, एक एकड़ में इक्कीस कुंटल की खरीदी होगी। चावल व्यवस्था हम निःशुल्क करेंगे। उसके साथ में हम आपको महतारी वंदन में सालाना बारह हज़ार रुपये आपको देंगे। हम निःशुल्क मतलब पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर आपको भरवाएंगे और जिनके पास में भूमिहीन है उनको हम दस हज़ार रुपये देंगे। तेंदू पत्ता के संग्राहक को हम पचपन सौ रुपये देंगे, चरण पादुका देंगे।
सौ दिन के अंदर में मुझे लगता है कि जितनी सरकार बनी है शायद इतना काम नहीं किए होंगे। हमने दो साल का रुका हुआ बोनस दिया। किसान के खाते में जो पैसा गया है उनके जीवन का ये पहला अवसर है। चार बार उनको पैसा मिला, एक बार उनको बोनस का पैसा, समर्थन मूल्य का पैसा, अंतर की राशि उन्नीस हजार रुपये, सम्मान निधि चार बार जीवन में पहले बार किसानों को सुख मिला। और उसके साथ में महतारी वंदन में गांव में मैं हाथ उठवाता हूं कि छूटा तो नहीं है, हंड्रेड परसेंट महिलाएं हाथ उठाती है। तो ये जो सौ दिन में जो साय साय जो जो बात कर रहे हैं, कभी इतना रफ्तार में जो काम नहीं हुआ। विष्णुदेव साय जी के बनने के बाद में छत्तीसगढ़ के जो विकास है और जो कार्य है वो साय साय शुरू हो गया।
अब किस तरीके से देखते हैं आप इन दो चरण के जो मतदान हुए उसमें परिणाम को छत्तीसगढ़ में?
देखिए, पूरे देश की बात करेंगे तो दो चरण के जो चुनाव हुए हैं उसमें हमने सैकड़ा पार कर लिया है,
जी, शतक मार दिया।
शतक मार दिए हैं। और छत्तीसगढ़ की बात करेंगे, इस बार हमारा ग्यारह के ग्यारह हमारे लेके हम चल रहे हैं और ग्यारह के ग्यारह लोकसभा इस बार हम लोग जीतने वाले हैं।
जो विपक्षी पार्टी है वो बोल रही है कि 400 पार के पीछे बड़ा षड्यंत्र है। क्या क्या षड्यंत्र है, क्या मान रहे हैं उन लोग?
देखिए, congress के पास आज कोई मुद्दा नहीं है। 400 पार का मतलब है कि नरेंद्र मोदी जी का स्पष्ट मत कि गुलामी के जो प्रतीक है उनसे हम मुक्ति दिलाना है। हमारा दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत की ओर हमको जाना है।
जी,
तो 10 साल में जो काम हुआ है अद्भुत काम हुआ है, लेकिन उसको मोदी मोदी जी ने कह दिया कि ये टेलर है। तो वास्तविक में इंतजार करना पड़ेगा कि हमको आने वाले समय में क्या दिखाएंगे। बड़े निर्णय, कड़े निर्णय। नोटबंदी हुआ, सब लोग बोले कि गई सरकार नोटबंदी में, लेकिन जो लोग हमको वोट नहीं देते थे वो लोग भी हमको वोट दिए। आज धारा 370 की कल्पना क्या करते थे congress के लोग, खून की नदियां बहेगी, एक कंकड़ भी नहीं उछल के नहीं गया। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हो गया। ये सनातन धर्म और हमारे संस्कृति का संरक्षण का जो काम है, केवल वही नहीं, आप महाकालेश्वर जाकर के देखें, आप काशी में जाकर के देखें, आप जाकर के सोमनाथ में देखें कि जो हमारे विरासत है, जो हमको मिला हुआ है, आज उसको कैसे आगे बढ़ा रहे हैं। और इसके साथ में आज कहीं ना कहीं लोगों में संपन्नता आई है। और ये 400 के पीछे सहमी हुई है, डरी हुई है congress. क्यों डरी हुई है, सहमी हुई है? कि दो चुनाव में उन्होंने देख लिया अपनी बखत को, और ये मालूम है कि आने वाले समय में दो बार हो गया नेता प्रतिपक्ष उनका नहीं बन रहा है। तो ऐसे दलों को मिला है जो कहीं ना कहीं जो जेल में है या बेल में है, और ऐसे लोगों को मिला करके वो चाहते हैं खिचड़ी सरकार बने और जो यहाँ के तेजी के विकास है उसको रोकें। मोदी जी के रहते, अमित शाह जी के रहते, नड्डा जी के रहते न किसी का आरक्षण समाप्त होगा, न संविधान बदले जाएंगे। बाबा साहब जो संविधान बनाए हैं वो हमेशा कायम रहेगा, उसको कोई तोड़ नहीं सकता, उसको कोई बदल नहीं सकता।
ये जो अभी नेता आए हैं भिलाई से, वो दावा कर रहे हैं कि इस बार रिकॉर्ड मतों से वो congress यहाँ से जीतेगी लोकसभा।
परदेसियों से न अखियां मिलाना, परदेसियों को है एक दिन जाना। ये बात सबको मालूम है कि ये आए हैं और खाली हाथ यहाँ से जाएंगे।
इसी को एक बार गा के बोल देंगे क्या? मैं भी आपका साथ दे दूंगा।
<laughs>
परदेसियों अखियां मिलाना, परदेसियों को तो एक दिन है
ओ से न अखियां मिला जाना।
क्या बात है। हाँ, बात पूरी कर
तो मेरा ये कहना है कि जो आए हैं उसके बारे में उसका परिवार का काम क्या है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। उसका खुद का काम क्या है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। ईडी का रेड है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। और वहाँ उसकी क्या चलती है, किसी से छुपा हुआ नहीं है। यहाँ छत्तीसगढ़ के जो लोग हैं, bilaspur के लोग हैं, शांतिप्रिय लोग हैं, वो चाहते हैं कि सहज आदमी रहे, सरल आदमी रहे, जो जिनके साथ हम बात कर सके, जिनके साथ हम बैठ सके, उनका हम हाथ पकड़ सके, ये ऐसा सांसद चाहते हैं। दूसरी बात शायद वो भूल गए हैं, हम उन्नीस सौ छियानवे से यहाँ पर सांसद बना रहे हैं और ये हमारा जो क्रम है बढ़ते हुए क्रम में है।
जी,
पिछले बार अरुण साव जी एक लाख चालीस हज़ार से जीते थे, इस बार हम लोग दो लाख से ऊपर में जाएंगे और दो लाख से ऊपर में जाएंगे और हमारे सांसद तोखन साहू यहाँ से जीत करके जाएंगे।
चलिए, तो ये हमारे साथ थे वरिष्ठ नेता, अलग अलग पदों में रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, विधानसभा के अध्यक्ष रहे हैं, नेता प्रतिपक्ष रहे हैं और काफी नजदीक से ये राजनीति को समझते हैं प्रदेश की। इसके साथ ही bilaspur लोकसभा की राजनीति को भी बेहतर समझते हैं। उनका कहना है कि अभी तो ये टेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, तो इस पिक्चर को देखने के लिए आपको चार जून का इंतजार करना पड़ेगा। कैमरामैन दीपक के साथ मैं उमेश मौर्य, News18 bilaspur.